द्रिश्टे आईएस के डेली करण न्यूस प्रोग्राम में आपका स्वागत है यह है खबर हमने दे हिंदू से ली है और खबर है न्यूजिलैंड ने पारित किया गर्भपात शोक अवकाश कानून न्यूजिलैंड की संसदने माताओं और उनके पार्टनर को गर्भपात या स्टिल बर्थ किस्थिती में वैतनिक अवकाश यानि पेड लीव प्राप्त करने का अधिकार देने वाला कानून पारित किया है इसे मिस्कैरेज बीरीवमेंट लीव लॉ कहा गया है इस कानून के तहट गर्भवस्था समाप्त होने पर गर्भपात की स्थिती में कर्मचारियों को तीन दिन का वैतनिक अवकाश मिर सकेगा अवकाश के ये प्रावधान माताओं और उनके पार्टनर के साथ साथ ऐसे मातापितर पर भी लागू होंगे जो गोद लेने यानि एडॉप्शन या सरोगेसी के माध्यम से बच्चा प्राप्त करना चाहते हैं न्यूजिलेंड की संसर में इस प्रस्ताफ को सर्व सम्मती से पारित किया गया है इसके साथ ही न्यूजिलेंड ऐसा करने वाला दूसरा देश बन गया है भारत को ऐसे प्रावधान लागू करने वाला पहला देश माना जाता है न्यूजिलेंड महिलाओं को मतदान का अध झाल झाल